हेलो बच्चों, welcome back to my channel RN GK Hub. आज हम देखने वाले हैं एटग्रेट अभ्यास पुस्तिका पर्यावरण कक्षा 5 का संपूर्ण हल। हाँ तो बच्चों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक भी कीजिए। चलिए आइए देखते हैं अपन पाठ 14 जब धरती कांपी। इसका वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। आ, भूकंप या अन्य आपदा के समय कुत्ते की मदद क्यों लेते हैं? उसका आंसर है उसके सुनने, सूंघने की शक्ति के कारण। आप ऑप्शन 3 पे राइट लगाइए। उसके सूंघने की क्षमता के कारण, देखने की शक्ति के कारण, सुनने की शक्ति के कारण, उसकी वफादारी के कारण। तो आप लिखिए उसके सुनने की शक्ति के कारण। ऑप्शन 3 पे राइट लगाइए। चलिए आइए देखते हैं अपन बा वाला। बाढ़ या भूकंप के समय जब लोग बेघर हो जाते हैं तब उन्हें कौन से समूह के सामान की आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए घर खिलौने दवाइयाँ, बी कपड़े खिलौने फर्नीचर, 3 अस्पताल सब्जी फर्नीचर और 4 खाने पीने का सामान कपड़े दवाइयाँ। तो आप 4 पे राइट लगाइए और लिखिए उत्तर में खाने पीने का सामान कपड़े दवाइयाँ। अब सवाला है, गाँव के लोगों ने चिकनी मिट्टी और गोबर मिलाकर बड़े-बड़े उपले बनाए। उपले एक दूसरे पर रखकर दीवार बनाई गई तथा घास फूस का छत इस प्रकार का बनाया गया ताकि घर आकर्षक लगे, भूकंप से कम से कम नुकसान हो, घर मजबूत बने, घर में अधिक लोग रह सके। तो इसका सही आंसर है दूसरा वाला, भूकंप से कम से कम नुकसान हो सके, इस कारण उन्होंने घास फूस की छत बनाई थी। अब अपन देखते हैं दा वाला। डूबे हुए घर, जानवरों के बहते शरीर, नदी का पानी और दुखी लोग, यह किस प्राकृतिक आपदा की ओर संकेत कर रहे हैं? बाढ़ की ओर। तो ऑप्शन ए बाढ़ पे आप राइट लगाइए।
जब बाढ़ आती है तो घर डूब जाते हैं और लोग दुखी हो जाते हैं। जानवरों के शरीर पर बहता हुआ पानी दिखता है। अब रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहले में आप लिखिए भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है, प्राकृतिक आएगा इसमें। और दूसरे में लिखिए वैज्ञानिक, तीसरे में बिजली और चौथे में लकड़ी। अब लघु उत्तरीय प्रश्न देखिए, किन्हीं तीन प्राकृतिक आपदाओं के नाम लिखिए। तो आप लिख दें भूकंप, बाढ़, सूखा। क्वेश्चन तीन देखिए, चित्र देखकर बताएँ यह बच्चा किस आपदा का के बचाव की कोशिश कर रहा है। तो आप उत्तर में लिखिए भूकंप। और प्रश्न नंबर चार देखिए अब इसके बाद धीरे धीरे सरकाता है। हाँ। जब आप किसी मुसीबत या आपदा में हैं तब कौन से संस्थानों की मदद लेना चाहेंगे? प्रश्न नंबर चार है, जब आप किसी मुसीबत या आपदा में हैं तब कौन से संस्थानों की मदद लेना चाहेंगे? तो आंसर में आप लिखिए N D M A, N D M A, N D R F, UNICEF, सेना, पुलिस, चिकित्सा आदि की मदद लेना चाहेंगे। अब देखते हैं अपन लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर पाँच है, भूकंप आने पर प्राथमिकता के आधार पर कौन से दो कार्य आप पहले करेंगे? तो आप सबसे पहले भूकंप आएगा तो किसी खुले मैदान में चले जाना चाहिए, और दूसरा है हमको ज़मीन पर लेट जाना चाहिए, और तीसरा है किसी लकड़ी की वस्तु के नीचे छिप जाना चाहिए। अब क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे अपन अगला। किसी मुसीबत के समय संपर्क करने के लिए अपने क्षेत्र के सहायता केंद्रों के फ़ोन नंबर लिखिए। जब आप पे मुसीबत आए तो आप पुलिस से संपर्क करते हैं या एंबुलेंस से संपर्क करते हैं? तो पुलिस का सौ नंबर है और एंबुलेंस का एक सौ आठ नंबर है।
अब क्वेश्चन सात वाला देखिए आप। बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदा के समय लोगों को कौन कौन सी समस्याओं का सामना करना होता है? बाढ़ आ जाने पर घरों में पानी भर जाने से रहने और की, रहने और सोने की समस्या हो जाती है। लोग घर से बाहर हो जाते हैं, भोजन की समस्या हो जाती है, सभी जगह पानी पानी हो जाता है। बहुत सी बीमारियाँ फैल जाती हैं और समय पे उपचार भी नहीं हो पाता है। अब आठवां वाला देखिए, भूकंप आने पर हमें कौन कौन सी समस्याओं का सामना करना होता है? भूकंप आने पर सामान और इमारतें गिर जाती हैं, बिजली की लाइन गिर जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप लोगों को चोट भी लग जाती है, संपत्ति का नुकसान होता है, अन्य क्षति और घटनाओं को जन्म दे सकता है। कौन? भूकंप। और तो और लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। जैसे ज़मीन फटना, सुनामी, ज्वर की लहरें, भूस्खलन आदि। अब आप देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न प्रश्न नंबर नौ। किसी भी आपदा के बाद जीवन को दोबारा संभालने के लिए क्या क्या करना पड़ता है? किसी भी आपदा के बाद जीवन को दोबारा संभालने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा? आपदा के बाद वाहन चलाने से बचे, आपातकालीन वाहनों के लिए सड़कें साफ रखें। दूसरा नंबर है, आपदा के बाद भोजन, पानी, चिकित्सा, मनोवैज्ञानिक देखभाल करें। आपदा के बाद सफाई, घर की मरम्मत और आपदा के बाद भोजन, पानी, चिकित्सा, मनोवैज्ञानिक की देखभाल करें। आपदा के बाद सफाई, घर की मरम्मत और अस्थायी आश्रय की व्यवस्था करें। प्रश्न नंबर दस है, यदि आपके इलाके में भूकंप आया है तो आप क्या करेंगे?
यदि आपके इलाके में भूकंप आया है तो आप क्या क्या करेंगे? शांत रहें और तुरंत बिजली, गैस और नल का पानी बंद करें। अपने आप को बचाएँ, ज़मीन पर लेट जाएँ, किसी मज़बूत टेबल या किसी अन्य फर्नीचर के नीचे छिप जाएँ। भूकंप के समय कुछ खुले स्थानों पर चले जाना चाहिए। किसी इमारत से बाहर निकलते ही निकलने की कोशिश ना करें। प्रश्न नंबर ग्यारह है, प्रोजेक्ट कार। तो आपको प्रोजेक्ट कार लिखना है। पुराने अखबार, पत्रिका व मोबाइल की सहायता से प्राकृतिक आपदाओं के।